सब्सक्राइब कीजिए Student point academy channel को और बेल आइकॉन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcomes you. Today we are going to start the lesson number 18 in your subject EVS and the lesson number 18 is My Family and Home. आज हम लेसन नंबर 18 शुरू करने जा रहे हैं जो है My Family and Home. और ये लेसन बहुत ही बढ़िया है क्योंकि इसमें हम हमारे फैमिलीज के बारे में इंफॉर्मेशन गेन करने वाले हैं कि कैसी होती है हमारी फैमिली, फैमिली मेंबर्स में कौन-कौन होता है, why we live in family, why we like to live in family, who persons loves you in your families, इन सभी के बारे में इस लेसन में हम डिस्कस करने वाले हैं, है ना बच्चों। तो हम सभी को फैमिली मेंबर्स के साथ रहने में बहुत मजा आता है क्योंकि फैमिली मेंबर्स के साथ जब हम रहते हैं ना तो हम खुद को सेफ मानते हैं। मान लीजिए अगर आपको कहीं अकेला छोड़ दिया जाए तो क्या आपको सेफ फील होगा? बिल्कुल नहीं, किसी को भी सेफ फील नहीं होगा। और अगर उनके साथ अगर फैमिली मेंबर है तो फिर वो कहीं पर भी चले जाए उनको सेफ लगेगा, है ना। आपको कहीं पर भी लेकर चले जाए पर आपके साथ अगर आपके फैमिली मेंबर्स है तो यू विल फील सेफ, और अगर आपके साथ आपके फैमिली मेंबर नहीं है तो आप अनसेफ फील करेंगे, है ना स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब our channel और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें क्योंकि जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको आएगा। पर कब आएगा? जब आप बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे। तो आइए फटाफट स्टार्ट करते हैं lesson number 18, My Family and Home. <clears throat> So in this lesson we studied about our home and our family. So try this. Write about your family including the number of people in your family and occupations <clears throat> of your parents. देखिए हमें क्या करना है यहाँ पर, हमें अपने फैमिली के बारे में, मतलब आपको क्या करना है, write about your family including the number of people. मतलब आपको एक, अ, नोटबुक में, ओके, एक पेज पर अपने फैमिली के बारे में लिखना है और साथ में फैमिली मेंबर्स के बारे में लिखना है, मतलब कि कितने फैमिली मेंबर है, मतलब आपके परिवार में कितने लोग रहते हैं वो उनके बारे में भी लिखना है, और आपके पर-, फैमिली में रहने वाले जो लोग हैं वो क्या ऑक्यूपेशन करते हैं, क्या व्यवसाय करते हैं, क्या व्यवसाय ऑक्यूपेशन करते हैं वो लिखना है। तो ऑक्यूपेशन मतलब व्यवसाय। अब इसका भी मतलब आपको नहीं समझ में आया तो मैं आपको बताऊं, ऑक्यूपेशन मतलब मान लीजिए जैसे अगर आपके पापा टीचर है तो उनका ऑक्यूपेशन टीचिंग हुआ, ओके। जैसे अगर आपके पेरेंट्स डॉक्टर है तो उनका ऑक्यूपेशन डॉक्टर हो गया।
समझ में आ रहा है? अगर आपके पेरेंट्स बिजनेस करते हैं तो वो बिजनेसमैन हो गया। तो जो भी, जैसे आपके मदर अगर कुछ वर्क करती है तो वो उनका ऑक्यूपेशन है, और अगर नहीं करती है तो वो घर में ही रहती है और घर के काम करती है, तो that is your mom is a housewife. समझ में आया? तो ऑक्यूपेशन मतलब वो जो हम करते हैं। जैसे मैं आपको पढ़ाता हूँ, that is a my occupation, my occupation is teaching. So <clears throat> look at the picture alongside, ये पिक्चर्स आप देख रहे हैं, okay, there the these are the family, ये भी एक फैमिली है, दिस इज आल्सो फैमिली, ये भी फैमिली है और ये भी फैमिली है। अब family consist of mother, father and their children. एक फैमिली वो होती है, ओके, जिसमें मदर, फादर और उनके चिल्ड्रंस होते हैं, मतलब मम्मी पापा और बच्चे, इनसे मिलकर एक कंप्लीट फैमिली बनती है। In some families there are grandpas also. कुछ फैमिली में ऐसे होते हैं कि ग्रैंड पास भी होते हैं, जैसे ये हो गया, ये फादर हो गए, ये हो गया मदर, ये ग्रैंड मदर और ये ग्रैंड फादर और ये सन, मतलब चिल्ड्रन। तो ये देखिए, ये हो गई एक perfect complete family. So the number of people in a family may differ. तो अलग-अलग फैमिली में अलग-अलग नंबर ऑफ पीपल होते हैं। जैसे यहाँ पे 4 पीपल्स है, यहाँ पर 4 नंबर ऑफ पर्सन, यहाँ पे नंबर ऑफ पर्सन 3 है, here number of person also 3 है, in number of person is 5। और अगर एक और चिल्ड्रन इन्हें होता तो नंबर ऑफ पर्सन कितने हो जाते हैं, ये टोटल 6 हो जाते। So we are born in our family, हम हमारे, हमारे फैमिली में ही जन्म लेते हैं। बोर्न होना यानी पैदा होना, ओके, जन्म लेना। We are born in our family, we grow up in our family. हम अपने फैमिली में ग्रो अप होते हैं। ग्रो अप होना मतलब बढ़ना, ओके, बड़े होना, ओके, मतलब हम बढ़ते हैं, okay, we grow up in our family. We are brought up by our parents, okay, हम किसके कारण हैं? हम हमारे पेरेंट्स के कारण हैं। हमारे पेरेंट्स है इसलिए हम हैं। They take care of us, और हमारे पेरेंट्स जो है या फिर हमारे फैमिली मेंबर्स जो है वो हमारी केयर करते हैं। टेक केयर, केयर करते हैं मतलब हमारी देखभाल करते हैं ना। अगर आपकी कभी भी तबीयत खराब हो जाए या फिर आपको किसी भी चीज़ की जरूरत हो, पेरेंट्स तुरंत वो आपके लिए कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वो आपको लव करते हैं और आपकी देखभाल करते हैं। In a family we are secure in every way. हम अपने फैमिली में हर तरह से सिक्योर है। सिक्योर मतलब क्या होता है पता है? सुरक्षित। सुरक्षित है। कैसे हैं हम? हर तरह से हम हमारे फैमिली में सिक्योर है, सुरक्षित है, मतलब सेफ है। इंग्लिश में अगर इसका मतलब कहे तो आ जाएगा सेफ है।
So our family provide us with food, clothing and shelter. तो हमारी जो फैमिली है, हमारी फैमिली, हमारा परिवार हमें क्या क्या देता है? हमें खाने के लिए खाना, पहनने के लिए कपड़े दैट इज क्लॉथिंग, और रहने के लिए घर मतलब शेल्टर। तो हमारी फैमिली मेंबर्स हमें खाना, कपड़े और घर सभी प्रोवाइड करते हैं, और हमारी बाकी जो अदर नीड्स है वो भी हमें प्रोवाइड करते हैं। So other members of our family also take care of us. अब देखिए आपके फैमिली में मम्मी पापा, दादा दादी तो होते ही हैं, इनके अलावा और दूसरे पर्सन भी होते हैं हमारे फैमिली में जो हमारी देखभाल करते हैं, जैसे अंकल आंटी, है ना, ये सब भी होते हैं हमारे फैमिली में, वो भी हमारी देखभाल करते हैं, वो भी हमें प्यार करते हैं। There is affection among family members. और ये सब फैमिली मेंबर्स कैसे हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। We like to be a part of a family because the love and caring that we get. हम फैमिली में रहना पसंद करते हैं। देखिए we like to be a part of family, हम फैमिली का एक हिस्सा होना चाहते हैं या हम फैमिली में रहना पसंद करते हैं। क्यों पसंद करते हैं? Because of love and caring that we get, क्योंकि हमको फैमिली में फैमिली मेंबर्स के द्वारा केयरिंग मिलती है, मतलब फैमिली मेंबर्स हमारी देखभाल करते हैं, हमारी केयर करते हैं और हमारे लव भी करते हैं, है ना। So family members help one another in a time of difficulties. मतलब जब भी कोई भी परेशानी होती है तो फैमिली मेंबर क्या करते हैं, एक दूसरे को हेल्प करते हैं। मान लीजिए अगर आपके पेरेंट्स को कोई परेशानी है तो आपके अंकल आंटी उनकी हेल्प करेंगे, अगर आपके अंकल आंटी को कोई प्रॉब्लम हो गई है तो आपके पेरेंट्स उनकी हेल्प करेंगे। तो ये क्या होता है स्टूडेंट्स, हम फैमिली में सब मिलजुल कर रहते हैं ना बच्चों, तो फैमिली मेंबर्स हम सबकी देखभाल भी करते हैं और हम सबको सपोर्ट भी करते हैं, <clears throat> हेल्प भी करते हैं। They try to see that no one suffer from any illness. और हम सभी यही चाहते हैं कि हमारे फैमिली मेंबर्स में किसी की भी तबीयत खराब ना हो, कोई भी इल, इल ना रहे, कोई भी बीमार ना रहे या कोई भी किसी बीमारी से सफर ना करे, है ना। क्यों? क्योंकि हम हमारे फैमिली मेंबर्स के हर एक सदस्य को, हर एक मेंबर्स को हैप्पी देखना चाहते हैं, खुश देखना चाहते हैं, हेल्दी देखना चाहते हैं, है ना। So but if you fall ill, पर अगर कोई गलती से बीमार हो गया हमारे फैमिली में, our parents take care of us. या फिर मान लीजिए हम कभी बीमार पड़ गए गलती से भी, ओके, तो हमारे पेरेंट्स जो होते हैं वो हमारी देखभाल करते हैं, ना। अगर आपकी तबीयत खराब हो जाए तो पता है आपको मम्मी रात रात भर नहीं सोती है, आपकी देखभाल करती। क्यों? Because she loves you.
Small families and big families. अब आइए फैमिलीज के टाइप के बारे में देखेंगे। तो फैमिली का दो टाइप टाइप है यहाँ पर, small family and big family. So some family consist only of parents and one और टू चिल्ड्रन। ओके, कुछ फैमिली ऐसी होती है जिसमें एक मदर, एक फादर, एक बॉय और एक होती girl. M for mother, F for father, G for sorry B for boy और जी फॉर गर्ल। ओके, तो ऐसी ही एक फैमिली होती है जिसमें चार लोग होते हैं। Such family are called small family. ऐसे फैमिली को स्मॉल फैमिली कहते हैं। ये ऐसा भी होता है मदर फादर या तो बॉय होगा, मदर फादर या तो गर्ल होगा। ओके, ये एक फैमिली होती है। ओके, जिसमें तीन ही पर्सन होते हैं। एक फैमिली जिसमें चार पर्सन होते हैं। ऐसी फैमिलीज को स्मॉल फैमिलीज कहते हैं। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? स्मॉल फैमिलीज, क्योंकि ये छोटे फैमिली है, यहाँ पर रहने वाले लोगों की संख्या, नंबर ऑफ पीपल कम है। Some family consist of grandparents, aunts, uncle, brother, sister and cousin. कुछ फैमिली ऐसी होती है जिसमें मदर फादर भी होते हैं, ओके, मम्मी पापा होते हैं, अंकल आंटी होते हैं, ग्रैंड मदर, ग्रैंड फादर, ओके, और उनके बच्चे और हम, मतलब ऐसी फैमिली को हम बड़ी फैमिली कहते हैं। जैसे ये जो देखिए, ये फैमिली, ये जो फोटो आपको दिखाई दे रहा है, दिस पिक्चर, ये जो फैमिली है ये बिग फैमिली है। So such families are called big family. ऐसे फैमिलीज को हम बिग फैमिली कहते हैं। अब देखिए एक्सटेंडेड फैमिली की बात करते हैं। एक्सटेंडेड फैमिली मतलब क्या होता है? Our family is link with many other relatives. देखिए हमारी फैमिली, हम घर में जो रहते हैं वो हमारी फैमिली, पर हमारे फैमिली, जैसे मान लीजिए आपके फैमिली में मदर होंगे, फादर होंगे, एक सिस्टर हो, एक बॉय होगा और एक गर्ल होगा, ओके, और ग्रैंड पेरेंट्स, ग्रैंड मदर भी होंगे और ग्रैंड फादर भी होंगे, ओके, तो ये इतने लोग आपके फैमिली में रहते हैं, टोटल सिक्स पीपल है, ओके। अब आपकी फैमिली जो है दूसरे फैमिली से भी कनेक्टेड है, मतलब आपके अंकल की फैमिली, फिर आपके आ, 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 आपके अंकल आंटी की फैमिली फादर साइड वाले, आपके अंकल आंटी की फैमिली मदर साइड वाले, ओके। वैसे इंग्लिश में सब अंकल आंटी ही कहते हैं, पर अगर हम हिंदी में बात करें तो मामा मामी मौसा चाचा चाची, है ना, तो ऐसी बहुत सारी फैमिली एक दूसरे से लिंक्ड होती है। So our family is linked with many other relatives. हमारी फैमिली अलग अलग रिलेटिव्स से लिंक्ड है। Aunts and uncle from the mother's and father side. तो जैसे आंटी और अंकल की बात करें तो कौन से फादर साइड के फैमिली और मदर साइड की फैमिली, दोनों फैमिली से हम कनेक्टेड होते हैं। उनके बच्चे मतलब their children are related to our family. Such a family is called extended family. Our family get extended because of our relatives. मतलब हमारी ऐसे फैमिली को एक्सटेंडेड फैमिली कहते हैं, और ये फैमिली एक्सटेंडेड होती है क्योंकि हमारे रिलेटिव्स के कारण। हमारे रिलेशंस बहुत होते हैं, जैसे हमारे फादर है उनके साइड के रिलेटिव्स, आपके जो मदर है उनके साइड के रिलेटिव्स, और इन दोनों रिलेटिव्स से हम कनेक्टेड होते हैं। तो ये लिंक होता है और ऐसे फैमिली को एक्सटेंडेड फैमिली कहते हैं। जब कोई ऑक्यूपेशन आता है, त्योहार या फिर कोई फंक्शन होता है घर में, तो ये पूरा परिवार इकट्ठा हो जाता है, एक साथ आ जाता है, तब हम हमारी फैमिली को एक साथ देखते हैं, है ना स्टूडेंट्स। तो आपको क्या करना है, आपको ये पता करना है कि आपकी फादर साइड की फैमिली कौन सी है और आपकी मदर साइड की फैमिली कौन सी है, और इसके बारे में लिखना है और उसका फोटो मुझे व्हाट्सअप जरूर करना है। क्या करना है आपको, मदर साइड की फैमिली कौन सी है और फादर साइड की फैमिली कौन सी है। ओके, ये आपको पता होना चाहिए, जरूरी है, क्योंकि हम रिलेशन मेंटेन करते हैं, हम परिवार में मिलकर रहते हैं, तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमें होनी चाहिए, है ना। Now let's move to the next page. So member of extended family may not live in one house. जो एक्सटेंडेड फैमिली के मेंबर्स है वो एक ही घर में रहते हैं क्या? नहीं, हमारे चाचा चाची, मौसा मौसी, फुआ, आत्या, बुआ, ओके, ये सब अलग अलग जगह रहते हैं। Okay, but there is a love and affection between them. पर इन सब के बीच में एक अफेक्शन होता है, एक लव होता है, एक अटैचमेंट होता है, एक फीलिंग्स होती है। So they meet each other on several occasions. तो जब कोई अच्छा ओकेशंस होता है, ऐसे ओकेशन में या त्योहार के समय या फिर किसी फंक्शन के समय वो एक साथ एक दूसरे से मिलते हैं। So who are the member of your extended family? आपकी एक्सटेंडेड फैमिली के मेंबर कौन से हैं ये आपको लिखना है। आपकी एक्सटेंडेड फैमिली, ओके, सभी की नहीं, आपकी, आपकी एक्सटेंडेड फैमिली में कौन कौन है उसके बारे में आपको लिखना है, मतलब फादर साइड में कौन है और मदर साइड में कौन है। उसके बाद how are your related to them, और तुम उनसे कैसे रिलेटेड हो, तुम मदर साइड से रिलेटेड हो या फादर साइड से रिलेटेड हो। So one what sorry on what occasions do the member of your extended family meet, और कौन से ओकेशन में या कौन से फंक्शन में या कौन से समय में या कौन से त्योहार में आप अपनी फैमिली से मिलते हैं, वो भी आपको यहाँ पर लिखना है। So try this. A family tree. Rehana, who is the third standard, was looking at a photo album of the people in her house. Rehana third class में है, तीसरी क्लास में, थर्ड स्टैंडर्ड में है, और वो एक फोटो देख रही है, ओके, जिस फोटो एल्बम में उनके फैमिली के बहुत सारे पर्सन्स दिखाई दे रहे हैं। While looking at snapshot of birthday and wedding, she found some family faces, but some of these were unfamiliar. तो जब उसने शादी की फोटोज देखी या फिर उसके बर्थडे की फोटो देखी, किसके, रेहाना ने अप-, अपने पेरेंट्स की शादी की फोटो देखी या फिर खुद के बर्थडे की फोटो उसने देखी, तो उसे कुछ ऐसे फेसेस दिखाई दिए, कुछ ऐसे लोग दिखाई दिए जो उनके लिए अनजान थे, जो उनके लिए नए थे।
Some faces appear again and again in album, पर वो फेसेस एल्बम में बार बार दिखाई दे रहे थे। तो किसी भी फंक्शन में कोई ऐसा व्यक्ति जिसकी बार बार फोटो होती है, उसकी फोटो क्यों बार बार होती होंगी पता है? क्योंकि वो हमारा फैमिली मेंबर होता है, वो हमारा हमारे खास पर्सन होता है जिससे हम अटैच होते हैं। ओके, तो ऐसे फैमिली मेंबर्स की फोटो एल्बम में बहुत ज्यादा आती है, क्योंकि जो फैमिली मेंबर्स हमारे मतलब जो खास फैमिली मेंबर्स होते हैं, हमारे अपने फैमिली मेंबर्स होते हैं, उन, उनके साथ हम फंक्शन में ज्यादा फोटोज लेते हैं। So Rehana ask her mother who are all these people. तो रेहाना ने अपने मम्मा से कहा कि ये सारे के सारे पीपल्स कौन हैं? Her mother side they are all our relatives, your aunt, uncle, grandparents, you can see them all in these photos. तो फिर मम्मा ने कहा कि ये सब हमारे रिलेटिव्स हैं, और ये मदर सेट मदर ने कहा कि ये सब जो है हमारे रिलेटिव्स है, और कौन-कौन है? तुम्हारे आंटी है, अंकल है, आपके ग्रैंड पेरेंट्स है। You can see them all in these photos, और आप इन्हें इस फोटोज में देख सकते हैं। Rehana ask her mother to explain it to her detail, to her in detail. Rehana mothers then draw a diagram for her. अब रेहाना को बात समझ में नहीं आ रही थी, क्योंकि उसने फोटो में देखा था कि कौन कौन है अंकल, कौन है uncle, aunty, okay, grandmother, grandparents, okay, उनके चिल्ड्रंस। तो इसके बारे में रेहाना ने देखा था, ओके, पर रेहाना को और अच्छे से समझना था, तो मम्मा ने क्या कहा, क्या किया कि रेहाना के लिए एक ट्री डायग्राम बनाया, और वो ट्री डायग्राम देखिए कैसी होती है, इसे कहते हैं फैमिली ट्री। और फैमिली ट्री कैसे बनता है, आप भी अपना फैमिली ट्री बना सकते हैं, ओके। तो आइए देखते हैं फैमिली ट्री। सो हमारे फैमिली में सबसे ओल्ड होते हैं हमारे ग्रैंड मदर और ग्रैंडफादर। ग्रैंड मदर और ग्रैंडफादर के कारण ही हमारे फादर आते हैं, और हमारे जैसे तो देखिए ग्रैंड मदर ग्रैंडफादर, तो इन दोनों से मिलकर कौन आए? आंटी, अंकल और फादर। ओके, आंट मतलब ये फादर सिस्टर, जिसे हम मराठी में आत्या, हिंदी में बुआ कहते हैं। ओके, अंकल मतलब पापा के भाई, जिसे हम चाचा कहते हैं। ओके, तो ये है मतलब पापा की सिस्टर, पापा का ब्रदर और पापा हमारे। ओके, फादर। अब फादर से आए हैं, ये है मदर, और फादर और मदर से मिलकर बने हैं रेहाना और सलीम। ओके, अब ये अंकल की फैमिली है, तो ये अंकल है और ये अंकल की आंटी, और इन दोनों से मिलकर बने साहिल और सानिया। तो यहां देखिए, इसे कहते हैं फैमिली ट्री, मतलब एक डायग्राम से हम अपने फैमिली को शो कर सकते हैं। सो, In family generation follow one after other over a period of time. They can be shown on the family tree. तो देखिए फैमिली में जो जनरेशन फॉलो करती है, मतलब, अ, कैसा होता है, देखिए आज हम हैं, कल कोई और होगा, फिर और होगा, हमारी फैमिली बढ़ती चली जाएगी, है ना। आज हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हैं, ग्रैंड पेरेंट्स, फिर है हमारे फादर, ओके, और फिर है हम, मतलब वी, ओके, हम हैं। अब कुछ सालों बाद हमारे ग्रैंड पेरेंट्स नहीं रहेंगे, हमारे फादर जो है वो बन जाएँगे ग्रैंड पेरेंट्स और हम बन जाएँगे फादर या मदर, और हमारे आ जाएँगे फिर चिल्ड्रंस। तो देखिए जो, ये जो चैन है ये चलते रहती है, जमाना आगे बढ़ते रहता है, लाइफ चलती रहती है, हम बढ़ते रहते हैं। तो हम हमारे फैमिली में आने वाले जनरेशन को फ्लो चार्ट में दिखा सकते हैं, इस फैमिली ट्री में दिखा सकते हैं। Draw your family tree with the help of your parents. आप अपने पेरेंट्स की मदद से अपनी फैमिली ट्री ड्रॉ कीजिए, ओके, आपको बहुत मजा आएगा। So change in family system, family system में होने वाला बदलाव। The family system change as a time goes by. At one time grand grandparents, aunts, uncle, parents, siblings and cousins all live together and formed one big family. देखिए पहले कैसा होता था, देखिए फैमिली सिस्टम बदलता जा रहा है। फैमिली सिस्टम कैसे बदलता जा रहा है, पहले कैसा होता था, पहले एक बड़ा घर होता था और एक बड़े घर में ग्रैंड पेरेंट्स, आंटी, अंकल और हमारे पेरेंट्स, सिबलिंग्स, मतलब जो हमारे, अ, भाई बहन होते हैं, किसके, अंकल आंटी के भाई बहन, ओके, अंकल आंटी के जो बच्चे होते हैं, ओके, जिसे हम सिबलिंग कहते हैं, जैसे मामा के बेटे हो गए या अंकल के बेटे, आंटी के बेटे, इसे हम सिबलिंग्स कहते हैं और कजिन्स भी कहते हैं। तो ये, अ, या हमारे जो भाई बहन हो गए और अंकल आंटी के जो बच्चे हो गए वो कजिन्स, हमारे भाई बहन जो हो गए वो siblings, parents, uncle, aunty, grandparents, इन सब का परिवार, मतलब ग्रैंड पेरेंट्स का, आंटी का, अंकल का, पेरेंट्स का, सिबलिंग्स और कजिन, ये सब एक ही घर में रहते थे। इन सब की फैमिली एक ही घर में रहती थी। All live together and form a big family, और ये एक साथ रह के ये बड़ी फैमिली होती थी। This was called joint family. ऐसे फैमिली को हम जॉइंट फैमिली कहते हैं। मतलब एक बड़ा सा घर होता है, परिवार अलग-अलग पर एक साथ एक ही जगह रहते हैं और एक साथ एक ही जगह खाना पकाते हैं, इसे हम कहते हैं joint family. When member of family move away because of their jobs और ऑक्यूपेशन। अब देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं, अब मान लीजिए एक, एक फैमिली है जिसमें मदर है, फादर है, अंकल है, आंटी है, चिल्ड्रंस है, ओके। अब क्या हो गया कि यहाँ से चिल्ड्रन बड़े हो गए और ये रहते हैं मान लीजिए नागपुर में। कहाँ रहते हैं बच्चों ये? नागपुर में। अब ये इनके बच्चे बड़े हो गए और इनको जॉब लग गई मुंबई में, ओके, तो ये क्या करेंगे, ये मुंबई चले जाएंगे। तो इनके फैमिली में से ये बच्चे कम हो गए, अब ये मुंबई में ही रहेंगे ना, वही जॉब करेंगे। तो यहाँ पर कैसा होता है कि हमारी जॉब के कारण या स्टडी के कारण या ऑक्यूपेशन के कारण हमें हमारा घर छोड़कर दूसरी जगह शिफ्ट जाना पड़ता है। Okay, so are called new, okay, so they start living separately, जिसके कारण उन्हें अकेला रहना पड़ता है, सेपरेट रहना पड़ता है। Forming different families, such smaller family are called nuclear family. और इनसे क्या होता है, अलग-अलग फैमिली बनना शुरू हो जाती है। और जो फैमिली छोटी-छोटी होती चली जाती है उसे न्यूक्लियर फैमिली यानी स्मॉल फैमिली कहते हैं। The family system has change in this way, और इसी तरह से हमारा फैमिली सिस्टम बदलता चला जाता है। अवर हाउस होल्ड चोर्स, हमारे घर के काम। तो देखिए only one person is working. अब देखिए यहाँ पर मम्मा है अकेली, ये अकेले ही काम कर रही है। Every one person, every person in the house is working. इस घर में हर कोई काम कर रहा है, जैसे पापा सब्जी धो रहे हैं या काट रहे हैं, ओके, चिल्ड्रन देखिए ये भी कुछ हेल्प कर रहे हैं। अब दीदी जो है वो पढ़ाई कर रही है, न्यूज़पेपर पढ़ रही है। मम्मा जो है वो दादाजी को, ग्रैंडफादर को दवाइयाँ दे रही। तो हर कोई मिलजुल कर काम कर रहा है, यहाँ पे अकेले काम कर रहा है। तो इसमें क्या समझ में आया, देखिए स्टूडेंट्स, जब हम मिलजुल के काम करते हैं ना तो घर का काम जल्दी हो जाता है और फैमिली मेंबर्स को सपोर्ट मिलता है। तो हमें मिलजुल कर काम करना चाहिए। So try this, prepare a list of chores that are done in our house. आपके घर में किए जाने वाले काम की लिस्ट बनाइए। पता है क्या क्या काम किए जाते हैं आपके घर में? आपके घर में खाना पकाना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, झाड़ू लगाना, पोछा लगाना, ओके, घर को साफ सुथरा रखना, घर को क्लीन करना, और घर में एक बार नहीं दो से तीन बार झाड़ू लगती है। तो ये सारी चीजें, बाद में फैमिली मेंबर्स की केयर करना, फैमिली मेंबर्स के लिए मतलब समय समय पर सारी चीजें करना, और ये सारे काम पता है कौन करती है? मम्मा। It's our mom. और मम्मी को ये सारे काम देखिए कितने सारे काम हो जाते हैं। मम्मा ही बर्तन धोएगी, मम्मा ही कपड़े धोएगी, मम्मा ही खाना पकाएगी, मम्मा ही झाड़ू लगाएगी, मम्मा ही पोछा लगाएगी। ये सारे काम अगर मम्मा करी करेगी तो बेचारी थक जाएगी। सो हु डज, तो ये जो काम है हम सब अगर मिलकर करेंगे तो इजी हो जाएगा। Who does this chores in your house, ये काम आपके घर में कौन करता है? तो सबके घर में ये काम जो है मॉम करती है। और अगर आपके घर में आपके सिस्टर है तो मॉम और सिस्टर दोनों मिलके करती है। और अगर अकेली मॉम को करना पड़ रहा है तो आप सबने मिलकर मम्मी की हेल्प करनी चाहिए। So which of these chores do you like to do, इनमें से कौन से काम आपको पसंद है? अलग-अलग काम होते हैं, इनमें से कुछ तो काम आपको पसंद होगा तो आप वो काम जरूर कर सकते हैं।
So do you do each other chores? क्या आप एक दूसरे के काम करते हैं? क्या आप कभी मम्मा को हेल्प करते हैं झाड़ू लगाने में? क्या आप कभी मम्मा को हेल्प करते हैं बर्तन धोने में? क्या आप कभी मम्मा को हेल्प करते हैं खाना पकाने में? तो अगर नहीं करते तो कीजिए। अगर जो करता है उनके लिए वेरी गुड, क्योंकि मम्मी की हेल्प करना एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मम्मा हमारे लिए दिन भर काम करते रहती है, हम उनके लिए थोड़ा सा तो काम जरूर कर सकते हैं, है ना बच्चों? So storing water, cooking and cleaning are chores that need to be done in a family every day. पानी स्टोर करके रखना मतलब पानी भरना, भरना, खाना पकाना और साफ सफाई करना, ये सारे चोर्स, चोर्स यानी क्या होते हैं? काम। ये सारे काम घर में हर दिन करने होते हैं। Functions and festivals are often celebrate in the house. Okay, जो फंक्शन होते हैं और त्यौहार फेस्टिवल ये घर में सेलिब्रेट किए जाते हैं। We have to welcome the entertain guest, है ना। हम क्या करते हैं, हम एंटरटेन के लिए गेस्ट को वेलकम करते हैं, गेस्ट को बुलाते हैं, है ना। क्योंकि हम मान लीजिए कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे हैं या फिर हम घर में कोई फंक्शन, कोई कार्यक्रम, कोई बर्थडे का प्रोग्राम सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, अपने फैमिली मेंबर्स को या अपने रिलेटिव्स को या गेस्ट को बुलाते हैं। क्यों? उसे सेलिब्रेट करने के लिए, एंजॉय करने के लिए। So the elderly people in the family need special attention. और हमारे घर में जो एल्डर पीपल होते हैं ना, बूढ़े व्यक्ति, जैसे देखिए स्टूडेंट्स, जो बच्चे होते हैं, बच्चे खुद के हाथ से खा नहीं सकते, बच्चे, छोटे बच्चे खुद के कपड़े खुद पहन नहीं सकते, तो ये बच्चे होते हैं वो एबल नहीं होते, उनकी बहुत देखभाल करनी होती है। वैसे ही हमारे घर में जो हमारे बूढ़े होते हैं, ओके, उनके लिए भी स्पेशल अटेंशन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जैसे बच्चे होते हैं वैसे बूढ़े होते हैं। और जिस तरह से हमारे पेरेंट्स हमारी देखभाल करते हैं जब हम बच्चे होते हैं, क्योंकि तब हम हेल्पलेस होते हैं, तब हमारे पेरेंट्स हमारी देखभाल करते हैं। उसी तरह एक बात ध्यान में रखिए, जब हमारे पेरेंट्स बूढ़े हो जाएंगे तो वो भी एक बच्चे की तरह हो जाएंगे और उनकी देखभाल हमें उसी तरीके से करनी होगी जिस तरह से उन्होंने हमारी की है जब हम छोटे बच्चे थे। समझ में आ रहा है? तो इसलिए जिस तरह से जो छोटे बेबीज होते हैं उनको कैसे हेल्प की ज़रूरत होती है, उनको समय पर खाना देना, उनकी सारी चीज़ें, उन, उनकी देखभाल करना, जिस तरह से बच्चों के लिए किया जाता है उसी तरह से ओल्डर पर्सन के लिए भी किया जाता है। So we should care for their health, और इसलिए हमें उनकी हेल्थ की केयर करनी चाहिए। There are many household chores which must be shared by everyone.
हमारे घर में बहुत सारे ऐसे काम होते हैं और ये सारे काम हम एक दूसरे से बांट देना चाहिए। जैसे मार्केट से कुछ सामान ले लेके आना है तो पापा लेके आएंगे। थोड़ा सा आ, हमारे मोहल्ले में एरिया में जो ग्रोसरी शॉप होती है वहाँ से कुछ लेके आना है तो भैया लेकर आ सकते हैं। ओके, दीदी जो है वो मम्मा को हेल्प कर सकती घर के काम के लिए। ओके, भैया जो है वो भी हेल्प कर सकते हैं। तो ये सब काम अगर हम मिलकर करेंगे तो ये काम जल्दी होंगे और मम्मा को बहुत हेल्प हो जाएगी। If everyone in family share the work, no one has be has to bear the burden alone. अगर घर के घर में रहने वाले हर एक पर्सन अपना अपना काम अगर शेयर कर ले, अगर वो बांट ले कि मैं ये काम करूंगा, आप वो काम करना, आप वो काम करना, तो किसी भी अकेले पर पूरा बर्डन नहीं होगा। Each chores is important and family members do this chores with love and affection. और घर का हर एक काम जो है, हर एक चोर्स, हर एक काम घर का इंपॉर्टेंट है। ओके, और फैमिली मेंबर्स ने ये सारे काम जो है आ, मिलके करना चाहिए। किसके? प्यार से, अफेक्शन के साथ। And family members do this chores with love and affection, मतलब प्यार से, समझदारी के साथ ये सारे काम करने चाहिए। We should be grateful for that. और इसके लिए हमें खुद को ग्रेटफुल मानना चाहिए, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हम सारे काम फैमिली मेंबर्स की हेल्प कर रहे हैं और मिलजुल कर कर रहे हैं। तो I hope that कि ये जो टॉपिक और ये जो बातें हमने आज के वीडियो में आपको बताई है, ये सारी बातें आपकी क्लियर हो चुकी होगी, हो चुकी होगी और आप भी ऐसा ही करेंगे, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ मेरे स्टूडेंट से, जिन स्टूडेंट्स को मैं सिखा रहा हूँ। तो मैं ये चाहूँगा कि आप भी इसी तरह से करने की कोशिश करेंगे और आप अपने फैमिली मेम्बर्स की, अपने पेरेंट्स की पूरी तरह से हेल्प करेंगे, है ना स्टूडेंट्स? तो I hope that आप ज़रूर ऐसा करेंगे और अगर आप ऐसा करेंगे तो कमेंट में ज़रूर मुझे बताएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए।